नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास मोटो g62 है या फिर कोई और फ़ोन है तो यहाँ पे आप कॉल रिकॉर्डिंग कैसे कर सकते हैं, यानी कि सेट कैसे कर सकते हैं auto call recording. इसके लिए आप जाएंगे डायलर पे, थ्री डॉट पे जाएंगे, सेटिंग पे क्लिक करेंगे, कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। अगर ये ऑप्शन शो नहीं कर रहा है तो एक हो सकता है कुछ टाइम बाद ऑप्शन आपका शो करने लग जाए। फ़ोन को रीस्टार्ट कर सकते हैं और सिम में रिचार्ज होगा तो शो करेगा। और एक बार ना सिम वन सिम टू के जो स्लॉट हैं वो चेंज करके देख लीजिएगा तो कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आ जाएगा। अब यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप ना कॉल रिकॉर्डिंग डिलीट कर सकते हैं, सेवन डेज़ की, फोर्टीन डेज़ की, थर्टीन डेज़, मतलब ये आप चूज़ कर लेंगे तो आपका डिलीट हो जाएगा। मैंने नेवर पे कर रखा है ताकि मेरा कॉल रिकॉर्डिंग बिना पूछे डिलीट ना हो। और यहाँ पे इस पे क्लिक कर देंगे और ऑलवेज रिकॉर्ड पे क्लिक कर देंगे तो ये ऑप्शन उन पर्सन के लिए है जिसका नंबर आपके फ़ोन में सेव नहीं होता है, ठीक है। और अगर आप चाहते हैं कोई सिलेक्टेड पर्सन की कॉल रिकॉर्डिंग करना तो सिलेक्टेड नंबर पे जाएंगे, इसे ऑन कर देंगे और यहाँ पे चूज़ अकाउंट कॉन्टैक्ट पे जाके कॉन्टैक्ट चूज़ कर लेंगे। ये इस पर्सन का कॉल रिकॉर्ड होगा और जो भी नंबर्स हैं ऐसे करके चूज़ कर लेंगे। अब इन पर्सन की कॉल आएगी तो रिकॉर्ड होगी, ठीक है। और अगर मैं कॉल करूँगी तो ये ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्ड होनी स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपको ना यहाँ पे आ, उसकी प्रॉब्लम आ रही है कॉलिंग अनाउंसमेंट की, तो इसको फिक्स कैसे करनी है इसकी भी वीडियो अलग से डाल रखी है, चैनल पे जाके देख लीजिएगा। तो यहाँ पे आ, ये नंबर सेव है ना, इस वजह से यहाँ पे इस पर्सन की कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं हुई। अदरवाइज़ आपका जो सेव नंबर है जिसको आपने ऐड कर रखा है वो नंबर आप डायल करेंगे तो आपका कॉल रिकॉर्डिंग होना स्टार्ट हो जाएगा। तो मैं दोबारा से कॉल कर लेती हूँ। तो देख सकते हैं कॉल पिक होते ही यहाँ पे कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई है और कॉल अनाउंसमेंट भी आ रही है। और अगर कॉल अनाउंसमेंट आपको बंद करनी है तो इसकी वीडियो आप अलग से देख लेंगे। बाकी कॉल रिकॉर्डिंग आपकी हो चुकी है और कॉल रिकॉर्डिंग आपको देखने को मिल जाता है आपके फाइल मैनेजर में और यहाँ पे भी इस पर क्लिक करेंगे सॉरी, इसकी कॉल रिकॉर्डिंग हो चुकी है तो इस पर आप क्लिक करेंगे ऐसे और यहाँ पे क्लिक करके प्ले कर सकते हैं कॉल रिकॉर्डिंग। और कॉल रिकॉर्डिंग आपकी ऑटोमेटिकली डिलीट होती रहेगी। तो इसको सेव करने के लिए ना आप यहाँ पे सेव कर लेंगे, इसको शेयर पे जाके फाइल वगैरह में सेव कर लेंगे, ठीक है। तो इस टाइप से सेटिंग कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।